स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले videos में मैं दो चीजें कवर कर चुका हूं। NEETprep.com पे जो सारी चीजें अवेलेबल है क्या-क्या है, और दूसरा टारगेट कैसे सेट करते हैं। टारगेट जब सेट करते हैं तो उसके बाद टेस्ट कैसे मिलता है, कब मिलता है। अब मैं एक इंपॉर्टेंट चीज जो कवर करना चाहता हूं वो ये है, Question Bank को कैसे यूज करें। तो एक बार समराइज कर देता हूं। मैंने आपको ये सारे गोले दिखाए थे, मैंने आपको बताया था वीडियो लेक्चर्स हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चन है, टेस्ट सीरीज है, ये सारी चीजें NEETprep.com पे जब आप ज्वाइन करते हैं तो ये सारी चीजें अवेलेबल हैं। आप फुल कोर्स लेते हैं तो सारी चीजें मिलती हैं, फुल कोर्स नहीं लेते सिर्फ Question Bank टेस्ट सीरीज लेते हैं, achiever batch, inspire batch, catalyst batch 22 और 23 वगैरह के लिए, तो आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं मिलते, आपको मास्टर क्लास नहीं मिलता और आपको शॉर्ट ड्यूरेशन रिवीजन कोर्स नहीं मिलता। बाकी आपको सारी चीजें मिल जाती हैं। ठीक है, मैंने आपको टारगेट सेटिंग का बताया था कि आपका एम्बिशन है बहुत बड़ा डॉक्टर बनने का, उसको पहुंचने के लिए आपको NEET क्रैक करना पड़ेगा। NEET को क्रैक करने के लिए 15 दिन का टारगेट सेट करना है। मैंने आपको एक वीडियो में बताया था टारगेट कैसे सेट करना है और उस टारगेट से आपको डेली क्या पढ़ाई करनी है वो भी निकल के आ जाएगा। मैंने कहा कि यहां पे जो पढ़ाई करनी है, किसी चैप्टर को खत्म करने का मतलब क्या है, थ्योरी पढ़नी है और Question Practice करना है और हर 15 दिन में टारगेट का टेस्ट दे देना है। मैंने आपको यह बताया। अब इस पे जरा ध्यान दीजिए, है ना। फिजिक्स केमिस्ट्री के 100 से 150 क्वेश्चन, बायो के 250 क्वेश्चन। बायो में 38 चैप्टर्स है, फिजिक्स केमिस्ट्री में 58 चैप्टर्स है। यदि आप ये टोटल लगाते हैं जो मैंने बताया, देखिए पर चैप्टर लिख रहा हूं 100 से 150 क्वेश्चन पर चैप्टर। कोई चैप्टर छोटे हैं उसमें आप 100 क्वेश्चन भी कर सकते हैं, इवन 70 भी कर सकते हैं, जैसे mechanical properties of solids, kinetic theory of gases, units and measurement, है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, एटम न्यूक्लियाई। तो इसमें 60-70 क्वेश्चन से भी काम चल, पर कुछ चैप्टर बड़े हैं उनमें 150 से ज्यादा भी करना है, पर मोटा मोटा 100 से 150 एवरेज। ठीक है, यदि आप ये देखेंगे टोटल क्वेश्चन कितने हो जाते हैं जो मैंने यहां पे लिखा है, 38 चैप्टर बायो में, 58 चैप्टर फिजिक्स केमिस्ट्री, अप्रोक्सीमेटली ये करीब 15,000 क्वेश्चन हो जाते हैं, है ना, बल्कि 13,000 बोल लीजिए, 15,000 नहीं लिखता, नहीं तो आप डर के Question Practice ही नहीं करेंगे। ये करीब 13,000 क्वेश्चन हो जाते हैं, है ना। और उसके अलावा 25 मॉक टेस्ट में करेंगे ये करीब 2000, तो टोटल 15,000 Question Practice करना है। अब आपके पास जो टाइम बचा है, ठीक है, वापस आ जाते हैं यहां पे। तो मैं आपको पहली चीज ये बोलना चाहता हूं, <clears throat> वीडियो सब देख सकते हैं, वीडियो देखते हुए नोट सब ले सकते हैं। असली जो हवा निकलती है, असली जो असलियत पता चलती है वो तब निकलती है जब हम Question Practice करना चालू करते हैं, इसलिए बच्चे भागते हैं। अब आप ऐसे सोच लीजिए, मैंने आपको बताया 13,000 Question Practice करना है, 100 से 150 फिजिक्स केमिस्ट्री के चैप्टर में, 200 से 250 बायो के चैप्टर में। आप कैलकुलेट करेंगे करीब 13,000 क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है। प्लस हमें 2000 क्वेश्चन मिल गए मॉक टेस्ट के, है ना, 25 मॉक टेस्ट अप्रोक्सीमेटली 2000 या 25 मॉक टेस्ट का मतलब 2500 भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि अगले साल उसके बाद नए पैटर्न पे होता है नहीं होता। चलो 2500 ही लिख लेते हैं, है ना, 25 मॉक टेस्ट, ठीक है। अब आप एक काम करो, लेट से ये 13,000 क्वेश्चन है, यदि कोई NEET 2023 की तैयारी कर रहा है, आज जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, आज 22 अगस्त है, ठीक है, 22 अगस्त से आप मोटा मोटा समझ लीजिए करीब 90 हफ्ते, ठीक है, तो 2023 की जो तैयारी कर रहे हैं उनको 13,000 Question Practice करने हैं 90 हफ्तों में, ठीक है। तो 9 1 4 0 4 0, ठीक है, तो पर वीक 144 क्वेश्चंस आ गए, है ना, यानी डेली कितने क्वेश्चंस आ गए, डिवाइडेड बाय 7 कर दीजिए, 20-21 क्वेश्चन आ गए। ये कंसिस्टेंसी चाहिए। आप यदि पेरेंट है, आपको अपना बच्चा वीडियो देखते हुए दिखाई देता है सारे टाइम, पेन पेपर क्वेश्चन करता हुआ नहीं दिखाई देता, गड़बड़ है, डेली के इतने Question Practice करना है। यदि आप 2022 वालों की तैयारी करें, अभी हम अगस्त में है ना, 2022 वालों की तैयारी, तैयारी की बात करें, ठीक है, चलो 36 हफ्ते मान लेते हैं, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, चलिए एक बार इसको 36 की जगह 35 कर लेते हैं, 5 से डिवाइड करते हैं और 371 क्वेश्चंस पर वीक, 371 क्वेश्चन पर हफ्ते, इसको डिवाइडेड बाय 7 कर दीजिए, ठीक है, इसको यदि आप डिवाइडेड बाय 7 कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, करीब 50 क्वेश्चन डेली, 55 क्वेश्चन डेली। तो इन दो नंबर का ध्यान रखिए, है ना। अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूं, करीब 35 हफ्ते बचे NEET 2022 के अंदर, आपको 55 क्वेश्चन डेली करने हैं और 2023 वाले को 20 क्वेश्चन डेली करना है। पर आपको एक सर्टेन नंबर ऑफ क्वेश्चन, यदि आप डेली भी प्रैक्टिस से करें, हफ्ते में एक certain number of question complete करना है। अब ये क्वेश्चन आप NEETprep.com पे कहां पे जाके कर सकते हैं, तो ये मैंने आपको बहुत सारी कहानी बता दी। अब यहाँ पे जरा देखिए आपको Question Bank में क्या-क्या मिलता है।
आपको एक एनसीईआरटी फिल्टर मिलता है। ये सारी चीजें मैं आपको जाके दिखाऊंगा जिससे आपको बिल्कुल क्लैरिटी हो जाए। इसका फायदा उठाइए। हम बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं आपको Question Practice अच्छी कर पाए, रेलेवेंट कर पाए, इरेलीवेंट क्वेश्चन से परेशान होके ना भाग जाए, ये सारी चीज मैं समझाऊंगा। हम आपको डिफिकल्टी लेवल देते हैं, इजी, मीडियम, डिफिकल्ट। सारे आपको यहाँ पे पास्ट ईयर क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। एनसीईआरटी बैक एक्सरसाइज फिजिक्स और केमिस्ट्री की, बायो आप इग्नोर नहीं करते एनसीईआरटी, फिजिक्स केमिस्ट्री की बैक एक्सरसाइज को एमसीक्यूज में कन्वर्ट करके डाल दिया है, ठीक है। आपके पास एक शो मी इन एनसीईआरटी फिल्टर होता है और आप बुकमार्क कर सकते हैं। ये रिवीजन के हिसाब से बहुत जरूरी है। आपको कोई क्वेश्चन पसंद आया, आप चाहते हो एग्जाम के नजदीक वापस इसे देखो, बुकमार्क कर लीजिए। तो ये मैं सारी चीजें आपको समझा देता हूं। This is extremely powerful, extremely important for you to understand. Selection तो Question Practice से होता है। यदि आपको कोई मिल जाए जो बिना Question Practice किए एग्जाम में घुस गया, या तो झूठ बोल रहा है या फ्रॉड मारा है, ठीक है, ध्यान रख लेना, सिलेक्शन तो Question Practice से ही होता है। चलो अब मैं आपको क्विकली दिखा देता हूं आपको करना क्या है। आप में से ज्यादातर लोग फोन पे यूज करते हैं, तो आपको फोन पे, अ, NEETprep.com पे जब जाएंगे तो मेन्यू दिखाई देगा, कोर्स कंटेंट पे आएंगे, कोर्स कंटेंट पे आए, उसके बाद क्वेश्चंस पे आए। अब एक एक करके सारे फिल्टर समझ लेते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। इस फिल्टर से आप चैप्टर सेलेक्ट कर सकते हैं। इस वाले फिल्टर से आप क्या करते हैं, सारे जो क्वेश्चंस हैं उसमें सिर्फ एनसीईआरटी वाले क्वेश्चंस आ जाएंगे। यहां से आप difficulty level easy, medium, difficult. Easy का मतलब 70% से ज्यादा बच्चों ने सही किया, मीडियम का मतलब 50 से 70% लोगों ने सही किया, और डिफिकल्ट का मतलब 50% से कम सही हुआ। एनटीए के हिसाब से इजी और मीडियम लेवल क्वेश्चन सफिशिएंट है। यहां से आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सेलेक्ट कर सकते हैं। एक क्वेश्चन टाइप है यहां पे, ये देखिए क्वेश्चन टाइप के अंदर एनसीईआरटी बैक या आपको स्पेसिफिक टाइप के क्वेश्चन करने वो कर सकते हैं। यहां से आप क्वेश्चन स्किप करके ग्रिड, अ, व्यू से जा सकते हैं। तो एक एक करके चलते हैं ना। चलिए अब देखना चालू करिए। मैं एक चैप्टर सेलेक्ट कर लेता हूं। लेट्स से मैंने फिजिक्स का चैप्टर सेलेक्ट किया, मोशन इन अ प्लेन, ठीक है। तो सबसे इससे पहले इसने दिखाया 397 क्वेश्चन है। अब मैंने एनसीईआरटी फिल्टर लगा दिया, ठीक है। तो अभी दिखा रहा है 344, बड़ा चैप्टर है, बेस चैप्टर है, इसमें आपका वेक्टर्स भी है, आ, वेक्टर के बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, कैलकुलस के क्वेश्चन भी मिल सकते हैं, और इसके अलावा projectile, circular motion, relative motion, बड़ा चैप्टर है, one of the bigger chapters और बेस चैप्टर है। अब आपने सबसे पहले क्या किया, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, सबसे पहले आप इजी Question Practice करिए। 147 इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, इनको प्रैक्टिस करिए, आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। ज्यादातर बच्चे बिना सवाल किए भाग लेते हैं, दो क्वेश्चन गंदे से मिले, बिल्कुल बाउंस किए और Question Practice ही नहीं करते। आपको इस सीक्वेंस में जाना है, पहले इजी, फिर मीडियम, फिर डिफिकल्ट। और अभी हम इसको और रैशनलाइज करके 100 से 200 के बीच में ले आएंगे फिजिक्स केमिस्ट्री के अंदर। ये सारा काम थोड़ा 12 सितंबर तक हो जाएगा, पर अभी देखिए सिर्फ आप इजी Question Practice करिए, उसके बाद फिर मीडियम करिए, है ना। जंप नहीं करना अननेसेसरीली, पहले इजी फिर मीडियम। और मैं तो आपसे कहूंगा डिफिकल्ट अभी मत करिए, यदि आपका सिलेबस जल्दी खत्म हो जाता है उसके बाद डिफिकल्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, पर अभी इजी मीडियम पे फोकस रखिए, है ना। तो ये एक चीज हो गई। चलिए यहां पे प्रीवियस ईयर NEET और एआईपीएमटी, एम्स वगैरह वाले रेलेवेंट नहीं है, NEET और एआईपीएमटी आपके लिए रेलेवेंट है, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, इसने NCERT based questions medium difficulty level के जो पहले NEET और एआईपीएमटी में आया वो आपको दिखा दिया, ठीक है। इतना अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज है बच्चों। अब एक बार नीचे आ जाता है, किसी भी क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए आप चॉइस मार्क कर सकते हैं, जैसे इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं, ये क्या बता रहा है, देखो डिफिकल्टी लेवल 64% है, इसीलिए मीडियम है। मैंने आपसे कहा था 50 से 70% के बीच में तो मीडियम है। एनसीईआरटी से NEET 2019 में आया था, ठीक है। आप अटेम्प्ट करते हैं तो एक रेड ग्रीन आ जाएगा, इसका मतलब किसी ने वन अटेम्प्ट किया तो रेड आया, आंसर था दो तो वो ग्रीन आ गया, ठीक है। आप मार्क कर सकते हैं ये सिली मिस्टेक था, ये था नहीं था, जो भी है आप कर सकते हैं, जिससे आपको बाद में पता रहे कि आप अननेसेसरीली सिली मिस्टेक कर रहे हैं क्या। आप यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं इसका, ठीक है। तो यहाँ पे इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन होगा, बहुत सारे केसेस में यहाँ पे वीडियो एक्सप्लेनेशंस भी पड़े होंगे। आप फिर क्या कर सकते हैं कि इसके अंदर आप ये भी कह सकते हैं शो मी इन एनसीईआरटी, कहां पे है ये एनसीईआरटी में, है ना। तो show me in NCERT, if swimmer start swimming due north what will be his resultant velocity. यहां से आप डायरेक्टली एनसीईआरटी की तरफ भी जा सकते हैं। तो हमने एनसीईआरटी को पूरा इंटीग्रेट कर दिया Question Bank के साथ, क्योंकि एनटीए ने जब से 2019 से पेपर बनाना चालू किया है ये क्लियरली कम्युनिकेट कर दिया है कि मैं पेपर एनसीईआरटी से दूंगा, कुछ भी बाहर से नहीं आएगा। इसका मतलब क्या है, फिजिक्स और फिजिकल केमिस्ट्री में जो क्वेश्चंस हैं वो उन्हीं फॉर्मूले से आएंगे जो एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। तो हमने टैगिंग भी उन्हीं फॉर्मूले के अराउंड कर दी। देखिए ये वाला आप देखेंगे तो हमने टैगिंग भी बिल्कुल उसके अराउंड ही कर दिया है ना। बायो ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक क्वेश्चन में जो फैक्ट्स हैं, जो रिएक्शंस हैं, उसके बाहर कुछ एक्सपेक्टेड नहीं है, तो टैगिंग उसी चीज के अराउंड है। चलिए अब हम आगे चलते हैं, यहां तक पहुंच गए थे हम, है ना। तो ये आप कर सकते हैं और इससे आपको बिल्कुल क्लियर आइडिया लग गया। अब आप करेक्ट परसेंटेज भी देखना चाहते हैं कि हर एक क्वेश्चन, हर एक चॉइस पे कितने लोगों ने करेक्ट किया, तो ये भी दे, चॉइस वन पंद्रह परसेंट ने, दो, तो काफी डिटेल है क्योंकि बहुत सारे बच्चों मैं आपको बताऊं डेली के करीब 10 लाख अटेम्प्ट होते हैं NEETprep के Question Bank पे। तो यहाँ पे कंटिन्यूसली डेटा भी जनरेट हो रहा है, उसके बेसिस पे हम आपको ये सारी चीजें बता पाते हैं। अब आपको एक क्वेश्चन बहुत अच्छा लगा रिलेटिव मोशन का, एनसीईआरटी से आपसे हुआ नहीं, तो अब आप क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को ऐसे बुक मार्क कर देंगे, ठीक है, आप इवन नोट भी लिख सकते हैं, आप खुद का कुछ कमेंट लिखना चाहते हैं नोट लिख सकते हैं। ठीक है, आपने बुकमार्क किया, शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ यदि आप चाहें, आपका कुछ स्टडी सर्किल है। जब आप बुकमार्क कर देते हैं, जब आप बुकमार्क कर देते हैं और आप इस बुकमार्क पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आपको वो क्वेश्चन दिखाई दे जाएंगे जो आपने पहले बुकमार्क किए थे। मैंने एक ही किया तो बुकमार्क किया वो क्वेश्चन आ गया। मैं बुकमार्क हटा देता हूँ यहाँ पे एक बार, दो तीन बुकमार्क कर देता हूँ, है ना। चलिए, एक क्वेश्चन ये बुकमार्क किया था, ये भी अच्छा लग रहा है, इसे भी बुकमार्क कर दिया, ये अच्छा लग रहा है, इसे भी बुकमार्क कर दिया। अब मैं जब बुकमार्क्स में जाता हूँ तो मुझे मल्टीपल क्वेश्चन दिखाई देंगे, है ना। तो आप पढ़ते समय अपना रिवीजन का सामान भी रेडी कर रहे हैं यदि आप बिल्कुल डिसिप्लिन के साथ बुकमार्क करते हैं। ये वो क्वेश्चन है जो आपको अच्छे लगे, आप चाहते हैं बाद में मैं रिवाइज करूं, और रिवीजन करते हुए आपको लगता है हाँ इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, तो बुकमार्क हटा दीजिए। तो स्टूडेंट ये सारी चीजें, this is an extremely rich question bank, complete है, ठीक है, पर मेहनत आपको करनी है। मैं आपको वापस बता रहा हूं, हम कितना भी अच्छा Question Bank बना दें ये यूजलेस है यदि आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे। याद रखना, सिलेक्शन तो Question Practice से ही होता है। दिमाग में बैठा लो, बड़ा बड़ा लिख लो दीवार पे, सिलेक्शन तो Question Practice से ही होता है, ठीक है। आप इनकरेक्ट क्वेश्चंस वगैरह भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं एक मिनट आगे आके आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं, क्वेश्चन टाइप। ये जो क्वेश्चन टाइप है ना और क्वेश्चन सेट, क्वेश्चन सेट के अंदर हमने एनसीईआरटी एक्सरसाइज ये पीछे वाले डाल दिए है ना, और हम यहाँ पे अभी 1998 से 2005 तक के भी पास्ट ईयर एमसीक्यूज सेटअप कर देंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सेट जो है ये एनसीईआरटी की बैक एक्सरसाइजेस को कन्वर्ट किया गया। तो ये सारे uh, वो हटा देते हैं एक मिनट के लिए, है ना। तो अब ये देखिए एनसीईआरटी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस, बैक एक्सरसाइज के क्वेश्चन यहाँ पे आना चालू हो जाएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं ना, एनसीईआरटी बैक एक्सरसाइज पहचाने क्वेश्चन लगेंगे, ये सारे एमसीक्यूज में कन्वर्ट कर दिए गए। तो और फाइनली यहाँ पे आपके पास एक ग्रिड का ऑप्शन है, यदि आप मूव करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्वेश्चन आप स्किप कर सकते हैं। तो जैसे मैं इस ग्रिड पे ये सारे सेट वेट हटा देता हूँ, ठीक है, तो रिमूव फिल्टर, सारे फिल्टर हटा दिए और मैंने कोई चैप्टर सेलेक्ट कर दिया, लेट्स से केमिस्ट्री का कोई चैप्टर सेलेक्ट करते हैं, स्ट्रक्चर ऑफ एटम सेलेक्ट कर दिया, और मैंने उसके बाद यहाँ पे ग्रिड पे क्लिक किया तो सारे क्वेश्चन यहाँ पे आप स्किप करना चाहते हैं, सारे क्वेश्चन यहाँ पे ग्रिड पे दिख जाएंगे। और जब आप अटेम्प्ट करते हैं सही होते हैं। अभी तो मैंने अटेम्प्ट किए हैं तो सारे मैंने गलत कर दिए तो ये दिखाई दे रहे हैं रेड। तो बच्चों ये परफेक्ट है, है ना, पर आपको डिसिप्लिन से, आपको ये सोच के रखना पड़ेगा हर हफ्ते कितने Question Practice करें, और आप नहीं कर रहे, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, सिलेक्शन तो Question Practice से ही होता है। यहीं से मैंने चालू किया था, यहीं से मैं ख़त्म करना चाहता हूँ। अभी भी कुछ सवाल है कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। ये जो मैंने सारी चीज़ें बताई है एक एक करके आपको एक्सप्लेन करूंगा। अभी तक मैं आपको टारगेट सेटिंग एक्सप्लेन कर चुका हूँ, Question Practice कैसे करना है ये एक्सप्लेन कर चुका हूँ, और मैंने बुकमार्क भी बता दिया। बुकमार्क में आपको फ्लैश कार्ड्स के अंदर भी बताऊंगा, but this is extremely important with respect to आपको सामान जो बनाना है रिवीजन के लिए। तो ये मैंने सारी चीजें बता दी है, याद रखिएगा। आप Question Practice नहीं कर रहे, सिर्फ वीडियो चाटे जा रहे हैं, कुछ नहीं होने वाला। और आप Question Practice कर रहे हैं, वीडियो वगैरह देखने के बाद थ्योरी का एप्लीकेशन, तो सिलेक्शन तो Question Practice से ही होता है बच्चों।